ब्रूर यांग कॉमुनिटी के सभी ट्रैबल भाईयों वेनों को बहुत बहुत बथाई देना चाहता हूं कि लगबग 25 साल से जो समझ्या आपकी लिंगरिंग टॉन में आगे बढ़ती थी आज उसका एक समाधान हो गया है और इसमें सहकार देने के लिए त्रिपूरा के मुख्यमंत्री, मीजोरम के मुख्यमंत्री, स्रीहमन तुष्टव सर्मार नेडा के अध्यक्स और त्रिपूरा सरकार के हमारी समथक पार्टी के सारे नेता और विशेशकर महराजा त्रिपूरा का भी में बड़े रदय से, बड़े मन से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आज इसको एक लॉजिकल एंड तक पहुंचाया है मित्रो 1997 से जो नागा लेंड अर मिजोरम के अंदर एथनिक टेंशन हुआ इसके कारण उस समय लगवक 30,000 लोग उत्री त्रिपूरा में एक टेंपररेरी केम्प में रखे गए वहीं से लेकर आग तक उनके पर्मेनेंट सॉल्यूशन का कोई रास्ता नहीं निकला था 3 जुलाई 2018 में नरेंद्र मोदी सरकार ने त्रिपूरा सरकार, मिजोरम सरकार और ब्रूप प्रतिमिज्यों के बीच में एक समझोता करा और एक पैकेज की गोशना थी जिसमें विश्थाफित सभी लोगों को सन्मान के साथ मिजोरम में रखने की व्यवस्ता बनी थी परंतु कई कारणों से कई सारे लोग मिजोरम में जाना नहीं चाहते थे तो 18-19 से लेकर आग तक सिर्फ 328 परिवार ही मिजोरम में जाकर बसे थे श्री नरेंद्र मोदी जी के इनिसेटिव के कारण एक के बाद एक उत्तर पुर्वकी सारी समस्याओं का समाधान प्रधान मंत्री के नेत्रूत में जीस प्रकार से हो रहा है इसमें भी उनके ही इनिसेटिव से एक नए सीरे से वार्ता नए सीरे से नेगोसिशन्स सालू है और उसमें अंत में समाधान ये हुआ कि सारे जो ब्रूर यांग परिवार हैं जो आज लगबग 30,000 के आसपास होते हैं वो सभी को त्रिपूरा में ही पर्मेनेंट बसाने की व्यवस्ता की जाएंगी जिसमें मुझे आनंद है कि सभी ब्रूर यां संगठनों ने सहमती दी है और मिजोरम और त्रिपूरा सरकार ने भी सहमती दी है उनको वहाँ पर 40 बाए 30 फ्रिट का एक आवासी अपलॉप दिया जाएगा और समझोतों के अनुसार 4 लाख रूपय की फिक्स दिपोजिक्ट उनके परिवार के नाम पर की जाएगी पाँच हजार रूपया प्रती माह नकद सहायता दी जाएगी दो साल तक पूरा रासन भारत सरकार की और से दिया जाएगा और मकान बनाने के लिए लेड लाख रूपया 1.5 लाख रूपीज और उनको दिये जाएगे जिससे वो अपना मकान संद्बान के साथ बना सके जहां तक भूमी का सवाल है कि पूरा मुख्यमंत्री का मैं विशेश धनेवाद करना चाहता हूं उन्होंने वहाँ पर भूमी उपलब्द कराई है और लगबग 600 करोड रूपय का पैकेज आज 31,000 लोगों के लिए भारत सरकार ने एपरू करकर उनको एक नया जीवन नई की शुरुवात देने का प्रयास किया है 23 सालों से ब्रू और रियान विस्ताफित जो त्रिपुरा में रहते थे आज स्री नरेंद्र मोदी के नेत्रूत में उनकी ये समस्या का समाधान होने जा रहा है बड़ा आनन्द का विसा है ये नौर्थ इस्ट का बहुत जलद मसला बहुत लंबे समय से लहा और पर्मेनेंट सॉलुशन आज इसका जो निकल गया है इसके बाद मुझे विश्वास है कि दोनों सरकारे मिलकर मिजोरौम और त्रिपुरा सरकार मिलकर ये ब्रूर रियांग परिवारों के सर्वांगेन विकास के लिए इनके परिवार के सभी प्रकार के लिकास के लिए कटिबद रहेगी और भारत सरकार भी हमेशा उनके कल्यान के लिए जागरूप भी रहेगी और मदद में भी रहेगी थोड़े समय पहले ही त्रिपुरा में एक जो हत्यारी संगठन था सुबीर देव बर्मा का इसके 88 हत्यारी लोगों ने समर्पन किया था लगब 50 के आसपास ऑटोमेटिक विपन्स भी सरेंडर किये गए थे और 1988 से जो उनका एक संगर्ज चल रहा था उसको समाप्त किया गया था तो एनलेप्टी एसडी के सरंडर के बाद ब्रू और रियांग के पर्मिनेंट सॉलूशन आना मैं मानता हूं नौर्थिस्ट के लिए एक बड़ा कदम है विसेज कर त्रिपुरा के लिए बड़ा कदम है दोनों समस्या इत्रिपुरा की जो बहुत समय से पेंडिंग थी एक एनलेप्टी एसडी के पत्यारी ग्रूपों का सरंडर कराना और ब्रू और रियांग लोगों का निवास का पर्मिनेंट सॉलूशन लाना आज ये दोनों समस्याओं का यहां पर अनताता है और इसके कार मिजोरम में भी एक प्रकार से इरिटेशन का भाव था कि मिजोरम के ही नागरिक प्रमेंट स्थाई नहीं हुए तो आज मिजोरम में भी काफी अच्छा संदेश जाएगा विशेश कर जो त्री सजार से ज्यादा ब्रूर यांग भाईबेन है उनके लिए आज एक नए जीवन की नहीं शुरुवात होगी 23 साल तक 25 साल तक एक प्रकार से जिसको कह सकते हैं अम अन्विय जीवन जीने के लिए वो लोग मजबूर थे एक कैम्प के अंदर रहते थे ना वहां पर स्वास्त की सुवेधाय थी ना किसी प्रकार के धेनेज की विवस्ता थी ना खुद के घर में बसने की सुरुवात करेंगे तो एक प्रकार से नौर्थीष्ट की दुरुष्टी से देखे तो आज एक बहुत पुरानी 25 साल पुरानी समस्या का पर्मेनेंट समाधान मोदी जी के नित्रूत में निकला है इसलिए मैं देश के ग्रुमंत्री नाते स्री चोराम धांगा, स्री विपल कुमा़ देव, स्री हमन्तव विश्चों शर्मा, हमारे त्रिपुरा के राजा साव, हमारे त्रिपुरा के साथी पक्षों के सारे नेता स्रीमान एंसी और ब्रूर यांग संगठनों के सभी अधिकारियों को सदी पदाधिकारियों को रदय से बढ़ाई भी देता हूँ और सुख कामना इव्यक्त करता हूँ कि आज से जो नहीं सुरुआत हो रही है आप लोगों को जीवन में एक नया सविरा लेकर आए और आपके परिवारों के सर्वांगेन कल्यान के लिए आने वाला रास्ता प्रसस्त हो आप सभी का मन से धन्यवाद करकर मैं मेरी बात समाप्त करता हूँ और फिर से एक बात स्री नरेंदर मोदी जी की वार से आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ कि ये समझोता इसके लोजिकल एंड तक पहुँचे और आपको सब के समान भारत के हर नागरी के समान सारी सुविधाय मिले इसके लिए भारत सरकार कटी बद्ध है आपके साथ हमेशा खड़ी रहेगी इतनी बात करकर मेरी बात को मैं समाप्त